मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुद्वार को कहा कि देश की सबसे बड़ी आवादी के साथ ही उत्तर प्रदेश MSMA की सरवाधिक यूनिट रखने वाला भी राज्य है। एक सरवेक्षन के अनुसार उत्तर प्रदेश के 75 जनपदों में 96 लाख MSMA यूनिट है। क्रिशी के बाद उत्तर प्रदेश में यह सरवाधिक रोजगार स्रिजन करने वाला च्षेत्र है। मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ यहां UP International Trade Show 2024 के शुभारंब समारों को संबोधित कर रहे थे। इसके पूर्व योगी ने कारेक्रम के मुख्य अतिथी एवं उपराश्ट्र पती जगदीब धनखड का स्वागत किया और Trade Show में विभिन स्टॉल का अवलोकन भी किया। हम सब जानते हैं के उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा आवाधिका राज्य तो है ही। लेकिन यहाँ MSME के सरवाधिक यूनिट रखने वाला राज्य है। एक सर्वे के अनुसार लगवग 96 लाग MSME यूनिट यूपी के 75 जन्पदों में फैला हुआ है। और 91 लाग MSME यूनिट उत्तर प्रदेश में किर्सी के बाद सरवाधिक रोजगार स्रिजन करने वाला च्छेत्र है। मुख्य मंत्री योगी ने कहा कि सैक्डों वर्ष से अलग-अलग शेत्रों में उत्तर प्रदेश के अंदर रोजगार स्रिजन के लिए हस्तशिल्पियों और कारिग्रों ने इन्हें बढ़ाने में योगदान दिया था लेकिन आजादी के बाद उचित प्रोचाहन के अभ करने के विजन को धरातल पर उतारने के लिए अनिक कारिक्रमों को आगे बढ़ाया गया इसमें ODP के रूप में सभी 75 जनपदों का यूनिक प्रोडेक्ट तै किया गया इसके प्रोचसाहन, ब्रांडिंग, मार्केटिंग, डिजाइनिंग, पैकेजिंग, टेकनोलोजी से ज प्रायसा था, इसका अपना एक लंबा इतिहास है, कोई 500 वरसों से, कोई 300 वरसों से, कोई 200 वरसों से, कहीं पे 100 वरसों से दिक समय से, अलग अलग छेतरों में ये टेडिस्ट टेडिस्टनल प्रोड़क्ट उत्रप्रदेश के अंदर, उस समय रोजगार सिरजन के लिए, उत्रप्रदेश के हस्प सिल्पियों ने, कारीकरों ने, इन्हें आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया था, लेकिन आज़ादी के बाद, उचित प्रोटसाहन के बहाओं में, उन्हें समय पे टेक्नोलोजी न मिलने, समय पे, वहा समय के न रूप, उन्हें उस उच प्रोटसाहन मिलने के परिणाम सरूप, वे लगभग बंदी के एक अगार पर पहुंच चुके थे, 2017 में जब उत्तरप्देश में हमारी सरकार आई, तब आधन ये प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्सन में, उनके नित्रत्तों में, आत्म निर्भर भारत की परिकलपना को स रमीनी धरातल पर उतारने के लिए, हम लोगों ने जिन कारेकरमों को आगे वढ़ाया, उसमें वन डिस्टिक, वन प्रोड़क्ट के रूप में सभी 75 जन्पदों का कोई यूनिक प्रोड़क्ट होगा, और उसके प्रोचसाहन के लिए, उसकी ब्रांडिंग के लिए, उसक उसे टेकनलोजी से जोडने के लिए, उसकी डिजाइनिंग के लिए, उसकी पैकेजिंग के लिए, हम लोगों ने जिस अविहान को आगे बढ़ाया, वही आज देश के अंदर, ओडी ओपी के रूप में, वन डिस्टिक, वन प्रोड़क्ट के रूप में देश के अंदर, जाना जा रहा है, और आज इसने उत्तर प्रदेश में रोजगार सिर्जन के सबसे बड़े महतपून के इंदर के रूप में यो भरा है। उत्तर प्रदेश में प्रवेश करते ही सभी 40 लाख कामगारों की स्किल मैपिंग कराई गई और हर जन्पत को इसका डाटा उपलब्ध कराने के साथ संबंधित यूनिट में कारे का आफ दिया गया। इन लोगों ने आकर उत्तर प्रदेश की अर्थ विवस्था को उत्तर प्रदेश के जो कारेगर जो सर्मिक देश के अलग-अलग राज्यों में कारे कर रहे थे उनके सामने भीशन आजीविका का संक्ट खड़ा हुआ था। पुरे देश की चिंता थी कि इन लोगों का क्या होगा। लेकिन मैं निसिंद था मैंने कहा यूपी में इतना पोटेंसियल है यह 40 लाख नहीं बलकि 4 करोड भी आएंगे यूपी इन सब को अपने हाँ जगे देगा क्योंकि यह यूपी के हैं और मुझे बताते हुए प्रसंता है कि यह 40 लाख जो भी कामगार और सर्मिक उत्तर प मैपिंग करवाई थी और स्किल मैपिंग कराने के साथ एक एक जनपत को हम लोगों ने पूरी स्किल मैपिंग के पूरे डाटा उपलब्द करवाने के साथ ही उन्हें वहाँ पे समंधित यूनिट में कारे करने के लिए भी एक आफर उन्हें उपलब्द करवाया पैणाम मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि प्रधान मंत्री मोदी के मार्गदर्शन में भारत की अर्थ विवस्था को पांच ट्रिलियन डॉलर बनाने के अभियान के साथ ही यूपी को एक ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बनाने की दिशा में प्रदेश तीजी से बढ़ रहा है यह वही यूपी है जो साथ वर्ष पहले देश के विकास का बैरियर माना जाता था लेकिन आज यह देश के विकास के ग्रोथ इंजन के रूप में जाना जा रहा है इसमें MSME सेक्टर की बड़ी भूमिका है कोई भी बड़ा अध्योगिक निवेश बिना MSME बेश के आगे नहीं बढ़ सकता है उत्तर प्रदेश आज यही कारण है कि न केवल प्रधान मंत्री मोधी जी के भारत की अर्थ विवस्ता को 5 टिलियन डॉलर की अर्थ विवस्ता बनाने के अभिहान में उत्तर प्रदेश भी वन टिलियन डॉलर की कोनोमी की दिसामें तेजी के साथ आगे वड़ करके आज ग्रोथ इंजन के रूप में दिखाई दे रहा है यह वही यूपी है जो आज से साथ वर्स पहले देश के विकास का बेरियर माना जाता था आज यह देश के विकास का एक ग्रोथ इंजन की रूप में जाना जा रहा है इसमें MSME सेक्टर की एक बड़ी भूमिका है मुख्यमंत्र योगी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में आनलाइन पंजी करन के बाद यदि कोई MSME यूनिट आपदा का शिकार होती है तो राज्य शासन की तरफ से उसे 5 लाख रुपए की आर्थिक सहायता उपलब्ध कराते हैं प्रदेश में फ्लैटिड फैक्टरी और निजीक शेत्र में प्राइविट इंडिस्ट्रियल पार्क के निर्मान की कारवाई तीजी के साथ बढ़ी है ओडियोपी योजना की सफलता के साथ ही उत्तर प्रदेश के पास सवाधिक 75 GI टैग है प्रोत्साहन के अभाव में जो उत्पात दम तोड़ रहे थे आज उसे आगे बढ़ाने का कार्य हो रहा है उत्तर प्रदेश के अलग-अलग सेक्टर में भी अनिक कार्य हुए है उत्तर प्रदेश का जो प्रोड़क्शन है उन्हें भी शोकिस का अफसर UP ITS उपलब्ध करा रहा है MSME unit के लिए जो भी unit UP के अंदर है उससे जुड़े उद्यमी के लिए हम लोगोंने मातर registration पर online registration करवाना है और अगर किसी भी आपदा का सिकार वा unit होती है तो उसे पांच लाख रुपे की आर्थिक सायता हम उन्हें राज्य सासन की तरब से उन्हें बीमा की रूप में उपलब्ध करवाते हैं प्रदेश के अंदर flatted factory का मामला हो या निजी छेतर में private industrial park के निर्मान की कारवाई ये तेजी के साथ उत्तर प्रदेश के अंदर बढ़ा है वन डिस्टिक वन प्रॉडक्ट की योजना की सफलता के साथ ही आज देश के अंदर सरवाधिक जी आई टेग यूपी के पास 75 जी आई टेग यूपी के पास मौजूद हैं जिसके माध्यन से हम लोग यूपी के प्रतेग प्रॉडक्ट को जो उत्तर प्रदेश के अंदर था लेकिन प्रॉटस्थान के बाव में दम तोड़ रहा था आज उसे आगे बढ़ाने का कारे हो रहा है इसके साथ ही उत्तर प्रदेश के अंदर अलग-अलग सेक्टर में जो कारे हुए हैं जो प्रॉडक्शन यूपी का है उन सबको भी सोकेस करने का एक उसर या इंटरनेशनल तेड़ सो उपलब्द करा रहा है मुख्य मंत्री योगी ने कहा कि पांच दिन तक जी दो जी जी दो भी समेत अनेक कारेक्रम होंगे जो न केवल उत्तर प्रदेश के पोटेंशियल बलकि सांस्कृतिक समाजिक विवित्ता के विभिन पक्षों को प्रदर्शित करने के साथ ही उचित फोरम के रूप में उत्तर प्रदेश को पूरवी उत्तर प्रदेश से जोड रहा है प्रयाग राज महाकुम से पहले इसे क्रियाशील करने के लिए प्रयासत है रेलव सड़क का सबसे बहतरी नेटवर्क उत्तर प्रदेश के पास है उत्तर प्रदेश सुद्रिड कानून व्यवस्था के साथ ही स्किल और अनस्किल मैंपॉवर का सबसे महत्वपून केंद्र बनकर उभरा है स्वामी विवेकानन्द युवा सशक्तिकरन योजना के तहट सरकार दो करोड युवाओं को टैबलेट वर स्मार्ट फोन दे रही है आज उत्तर प्रदेश जैसा कि मैंने कहा आपको कि न केवल MSME के अपने बेहतरीन बेस के लिए जाना जा रहा है बलकि अपने बेहतरीन इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए भी जाना जा रहा है मौजूदा समय में हमारे पास साथ एकस्प्रेस वे पूरी तरह कारे कर रहे हैं छै एकस्प्रेस वे पे वर्तमान में हम लोग कारे कर रहे हैं प्रदेस में वर्तमान में 11 एयरपोर्ट हमारे कारे रत हैं और 10 एयरपोर्ट पर हम लोग वर्तमान में कारे कर रहे हैं जिसमें चार इंटरनेशनल एरपोर्ट वर्तमान में क्रियासील हैं और देश का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट इसी जनपद में जेवर में बन करके तयार हो रहा है और इस वर्स के अंद तक हम उसे बनाने का लक्ष रखते हैं देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेस्वे गंगा एक्सप्रेस्वे भी इसी पसिमी उत्तरप्रदेश को पूर्वी उत्तरप्रदेश से जोडने के लिए बन रहा है इस वर्स के अंद तक दिसंबर दोहजार चौबीस में प्रियागराज महाकॉम्ब दोहजार पचीस के पूर इसको भी हम क्रियासील करने के लिए युद्धस्तर पर प्रियासरत हैं आद्प्रदेश में सड़क का और रेल का देश का सबसे बेहतरी नेटवर्क हमारे पास मौजूद है उत्तर प्रदेश की सुद्र कानून बिवस्ता के साथ ही उत्तर प्रदेश के अंदर इसकिल मैंड पावर और अनिसकिल मैंड पावर यह देश का सबसे महत्वपूर के इंदर में दो उत्तर प्रदेश बनकर के उभरा है दो करोड युवाओं को तक्निकी दिश्चे सक्सम बनाने के लिए भी आज उत्तरब्रदेश ने स्वामी विवेकानंद युवास ससक्तिकरण योचना के माध्यम से हम तक्निकी रूप से उन्हें सक्सम बनाने के लिए दो करोड युवाओं को टैबलेट और स्मार्टफोन बित्रण करने और उन्हें तक्निकी रूप से डिश्कली उन्हें सक्सम बनाने के सामें राज्य सरकार तेजी के साथ आगे बढ़ी है। मुझे पुरा विश्वास है कि यह अगले पांच दिनों तक चलने वाला इंटरनेशनल टेड़ सो अपने प्रथम संस्क्रण की तर्ज पर उत्तर प्रदेश के प्रॉड़क्ट को उत्तर प्रदेश के पोटेंसियल को उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विशेश्ता को और सा पाद, पोटेंशियल, संस्कृतिक विशेष्टा वा सामाजिक विवित्ता को वैश्विक मंच तक प्रस्तुत करने में सफल होगा। 2500 से अधिक एक्जीबिटर्स, 350 से अधिक फॉरिन बॉयर्स उपस्थित हो चुके हैं। पार्टनर कंट्री के रूप में वियतनाम के सेभागी बनने पर मुख्य मंत्री ने धन्यवाद ग्यापित किया। मुख्य मंत्री ने वियतनाम के डेलिगेट्स से मुलाकात भी की।